आज हम पोहे और आलू से बहुत ही क्रंची नाश्ता बनाकर तैयार करेंगे। देखिए, ये बहुत ही क्रंची है, तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए, बहुत ही मस्त बनता है और बहुत ही स्वादिष्ट चटपटा सा ये बनता है। एक बार ट्राई कीजिएगा, सबको पसंद आने वाला ये रेसिपी है। तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपको मेरे चैनल में। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हम लिए हैं एक कटोरे के करीब पोहा है, इसे बढ़िया से हम वॉश कर लेंगे। तो देखिए, इसे हम बढ़िया से धो लिए हैं। उसके बाद एक छन्नी में इसे हम छान लिए हैं और इसके बाद भी इसमें हम बढ़िया से पानी गिरा कर धो लेंगे। देखिए इस तरह से, क्योंकि पोहा में गंदगी रहता है तो इसे हम बढ़िया से साफ़ कर लेंगे। तो ये देखिए, ये हम धो लिए हैं। ये हमारा ये इसके थोड़ी देर के लिए छोड़ दिए थे, ये बहुत ही बढ़िया सा सॉफ्ट हो गया है। तो इसे हम बढ़िया से मांज लेंगे। देखिए इस तरह से हम इसे हथेलियों से इसे बढ़िया से हम मसल के इसे मिला लेंगे। उसके बाद हम तीन medium size का आलू उबले हुए लिए थे, उसके हम क्रैश कर लिए हैं। अब उसे भी इसमें हम इस तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये दोनों को हम बढ़िया से इस तरह से मिला लेंगे। तो देखिए हम मिला लिए हैं, बहुत ही बढ़िया से हमारा मिक्स हो गया है। अब इसमें हम एक medium size का प्याज कटे हुए डालेंगे। इसमें जो भी सब्जियां मन है डाल सकते हैं। और ये है फूल गोभी है, थोड़ी सी इसे भी हमने बारीक काट के डाल दिए हैं। ये शिमला मिर्च है, उसे भी हम बारीक काट के ले लिए हैं। अब इसमें ये हरी मिर्ची है, हरी मिर्च अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, तीखी कम खाते हैं तो। और ये धनिया पत्ती है, इसे भी हम बारीक काट लिए हैं, इसे भी हम डाल दिए हैं। अब ये देखिए, ये हमारा Chaat masala है, इसे डाल दिए हैं। ये आमचूर पाउडर है, ये भी हम डाल दिए हैं। ये चटपटा बनाने में बहुत मदद करता है। अब इसमें हम भुनी हुई जीरा एक चम्मच डाल दिए हैं। तो देखिए इसे हम डाल दिए हैं। कूटी लाल मिर्च है, इसे भी हम डाल दिए हैं। ये, ये देखिए, अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। तो अपना स्वाद के अकॉर्डिंग डालिए, नमक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसमें हम नमक डाल लिए हैं, सारे सामान हम डाल लिए हैं। अब इसे हम बढ़िया से मिला लेंगे। तो इस तरह से हम मिला लिए हैं। देखिए ये मिक्स हो गया है। तो इसमें हम डालेंगे अब चावल का आटा। इससे बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी आता है, इसे ज़रूर डालिएगा। तो ये चावल के आटा हम करीब एक कप से डेढ़ कप हमने डाल देंगे। देखिए ये हम डेढ़ कप चावल का आटा डाल दिए हैं। अब इसे भी हम बढ़िया से मिला लेंगे। देखिए इस तरह से हमें बर्तन डबल लेना है ताकि हमारे मिलाने में ये दिक्कत ना आए। तो देखिए हमारा ये बढ़िया से मिक्स हो गया, इसे साइड में रख देंगे। तो अब हम चलते हैं, ये है स्वीट कॉर्न। तो इसे हम ये बढ़िया से इसे हम दरदरा सा पीस लेंगे। इसमें थोड़ी सा पोहा और स्वीट कॉर्न दोनों मिला के हमें इसे दरदरा पीस लिए। देखिए ये कोटी के लिए है, तो इसे हमने पीस लिए हैं। देखिए ज़्यादा ये बारीक भी नहीं है, मोटी भी नहीं है, हमें साधारण इस तरह से हमें पीस लेना है दरदरा। आप चलते हैं हम, देखिए इस तरह से हम अब ये जो बनाए हैं ये हम इसके हम बढ़िया से गोल आकार देके इसे आप जो चाहे शेप दे सकते हैं, सिलेंडर के आकार या इस तरह से गोल शेप में कटलेट हो गया। तो इस तरह से हमने बनाएंगे, सारे को हम इस तरह से बनाएंगे दबाते हुए। और इस तरह से देखिए हमारा ये एक पीस बनकर तैयार हो गया, बहुत ही बढ़िया सा बना है। देखिए कहीं से भी दरार, कहीं से भी फटी हुई नज़र नहीं आ रही है, बहुत ही सॉफ्ट बना है। तो देखिए और इस तरह से ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही बढ़िया बनता है, बहुत ही टेस्ट टेस्टी है फ्रेंड्स। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और हमारा ये अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ दोस्तों लाइक और शेयर कीजिएगा वीडियो का, और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो देखिए इस तरह से हमें एक और बॉल बना के दिखाते हैं। इस तरह से हमें कटलेट शेप दे देना है, सारे को इसी तरह से हमें बना लेना है। देखिए बहुत ही बढ़िया से बन जाता है, कोई दिक्कत नहीं आता है। देखिए ये हमने ये कटलेट भी तैयार कर लिए हैं। अब इसी तरह से हम सारे बना के तब मिलते हैं। तो देखिए हमारा ये सारा कटलेट बन गया है, बस ये लास्ट पीस बचे थे। तो देखिए हमारा टोटल बारह पीस हुआ है। तो हम सारे बना लिए हैं। अब हम आप चाहे तो ऐसे भी इसे फ्राई करके ले सकते हैं। या हम इसे और क्रिस्पी बनाने के लिए देखिए इसमें हम ये आधा कप के करीब ये मैदा है, मैदा ले लिए हैं। इसमें थोड़ी सा नमक डाल दिए हैं, बस थोड़ी सा भूल गए, स्किप कर दिए दिखाना। देखिए इस तरह से हमें पतली घोल तैयार कर लेना है और इसे में हम डुबाते हुए ये कटलेट को और स्टफी कर लेना है। देखिए इस तरह से हम इसमें बस हमें इसमें डालना है और निकाल लेना है और इस तरह से हमें ये, ये कोटी कर देना है। अब हम एक पैन चढ़ाए हुए हैं, उसमें हम तेल डाल दिए हैं। तेल हमारा बढ़िया से गर्म हो चुका है, तो इसमें हम सारे ये जो भी इसमें डालेगा उतना हमें डाल देना है। और इसे लो, ज़्यादा लो पर नहीं रखना है और ज़्यादा हाई पे भी नहीं रखना है। मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे हम रखेंगे ताकि हमारा बढ़िया से सीख भी जाए और तेल भी कम ऑब्जॉर्ब करे। इसमें एक बात का खास ख्याल रखना है, इसमें तेल बहुत सोखता है, तो इसी तरह से हमें लो फ्लेम पर, ज़्यादा हाई फ्लेम पर नहीं, मीडियम टू लो फ्लेम पर रखना है। ये भी वोल्टेज हमारे हमारे यहाँ कम दे रहा है, इसलिए हम थोड़ा ज़्यादा किए हुए हैं, ज़्यादा तब नहीं रहा है इसलिए। अब देखिए इसी तरह से हमें सारे को गोल्डन ब्राउन होने तक इसे हमें तल लेना है। इसी तरह से आप तलिए और बनाइए। एक बार बच्चों को ज़रूर बना के खिलाइए, बहुत ही चॉइस से खाएंगे, बहुत ही मज़े करेंगे। एक बार ज़रूर से बनाइए और खाइए। सबके हाथों का अलग-अलग टेस्ट आता है, तो यूट्यूब में बहुत सारे ऐसा वीडियो है और सबके अलग-अलग कुछ न कुछ होता है। तो देखिए हम इस तरह से बनाए हैं, तो एक बार मेरे बताए तरीके से ज़रूर बनाइए और कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइएगा कि हमारा ये बताया हुआ रेसिपी कैसा बना है, कैसा लगा है। और हमारा वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें साथ में, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर कीजिएगा ताकि हमारे आने वाले हर वीडियो आपके पास जल्द सबसे पहले पहुंच सके। तो देखिए इस तरह से हमें पहला हम निकाल लिए हैं और जो बचा हुआ था उसे भी हमने डाल दिए हैं इस तरह से। और सारे को हम बढ़िया से गोल्डन ब्राउन होने तक इसे भी हम सेक लिए हैं। अब बस निकाल लिए, हमारा ये भी सेक गया है। अब देखिए हमारा ये कितना बढ़िया से बन गया है, बिल्कुल क्रंची और टेस्टी है। देखिए इस तरह से हमने सर्व किए हैं। अब हमारा वीडियो लास्ट तक देखिएगा, अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा दोस्तों। आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत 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 मायने रखता है, तो प्लीज़ दोस्तों ज़रूर से कीजिएगा। अब मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक thank you, take care, bye bye.